बच्चों, आज हम Class-9th के मैथ के एक्सरसाइज 12.2 को लेके आए हुए हैं। यदि आपने इससे पहले वाले एक्सरसाइजों के सवाल नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर लिंक मिल जाएगा। चलिए बच्चों, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पढ़िए क्या कह रहा है। एक पार्क चतुर्भुज ए बी सी डी के आकार का है, जिसमें सी जो है 90 है, ए बी 9 मीटर और बी सी 12 मीटर और सी डी 5 मीटर तथा ए डी 8 मीटर है। तो इस पार्क का कितना क्षेत्रफल होगा? आइए बच्चों, इसमें पहले नंबर में हम आपको एक आकृति बना-, बनाते हैं, इसका एरिया निकालते हैं। मान लीजिए बच्चों ये आपका 9, आप पहले नाम इसका दीजिए ए बी सी डी। इसमें बच्चों जो सी एंगल है, ये सी है ना, वो 90 का है। कितने का है बच्चों? 90 का है ये, ठीक है। और इसमें आपका ए बी है 9 मीटर और बी सी है 12 मीटर और आपका इसमें सी डी है 5 मीटर और आपका इसमें ए कितना, ए सी डी ए, डी ए है 8 मीटर। सवाल देख लो, ए डी कितना है आपका 8 मीटर और सी डी कितना है 5 मीटर। अब आपको इसमें करना क्या है, बहुत ध्यान से देखिए। इस वाले पॉइंट को हम अगर मिला दें ऐसे, तो देखिए राइट एंगल है। राइट एंगल में ये साइड निकालने के लिए पाइथागोरस प्रमेय से आप निकाल सकते हैं। कैसे? कर्ण का स्क्वायर, कर्ण क्या है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, बी डी का स्क्वायर जो होता है लंब का स्क्वायर, लंब आपका डी सी हो जाएगा और आधार का स्क्वायर, आधार आपका सी बी हो जाएगा। आप यहाँ मान रखिए बच्चों, ए बी डी का स्क्वायर, इसकी वैल्यू कितनी है 5, 5 का स्क्वायर और इसका है 12, 12 का स्क्वायर। ठीक बच्चों, अब आपको अगर निकालना है इसकी वैल्यू तो कैसे निकलेगा, 5 का स्क्वायर 25, 12 का 144, 12 का स्क्वायर होगा बच्चों, यहाँ नहीं स्क्वायर है ये, 144 आ जाएगा। अब एक काम करिए, अब यहाँ पर आपको बी डी बराबर इनको ऐड करिए और रूट निकाल लीजिए। जब इनको ऐड करेंगे 169 आएगा, तो ये आ जाएगा 13 का वर्गमूल 13 मीटर। तो ये आपका आंसर आएगा 13 मीटर बच्चों, ठीक है। चलिए बच्चों, अब हम एरिया निकालने वाले हैं। एरिया निकालने हैं बी सी डी का। इसका जो एरिया आएगा वो कैसे, इसका एरिया हमने ए वन मान लिया है, इसका एरिया हमने ए टू मान लिया। तो ए वन जो होगा बच्चों, ये राइट एंगल है, राइट एंगल का एरिया होता है 1/2 आधार ऊंची ऊंचाई, आधार इंटू ऊंचाई। तो बच्चों ए वन जो आपका है आधार, आधार कितना है बच्चों, आधार हमने मान लिया कितना है बारह और ऊंचाई मान लिया पाँच, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, छः पंचे तीस, दो से काटेंगे छः आएगा, छः पंचे तीस, तीस मीटर स्क्वायर आपका ए वन आ गया। अब आइए हम ए टू निकालते हैं। ए टू कैसे निकलेगा बच्चों, त्रिभुज ए बी डी में ए टू निकालने के लिए हमें यहाँ से क्या निकालना है, ए टू। ए टू निकालने के लिए आपको ए मान लिया हमने तेरह मीटर, बी मान लिया आठ मीटर और सी मान लिया नौ मीटर। बच्चों हम इसमें सबसे पहले एस निकालेंगे, A plus B plus C, तो बच्चों बाई टू, ए कितना है तेरह प्लस आठ प्लस नौ बटे दो। तो बच्चों आइए पहले इनको जोड़ते हैं, जोड़ के उसमें दो का भाग देते हैं तो क्या आएगा, पहले आइए इनको जोड़ते हैं, ये कितना हो जाएगा बेटा, तेरह और नौ बाईस और तीस, तीस बटे दो और आएगा पंद्रह मीटर। ठीक बच्चों, टी सही है, तीस बटे दो पंद्रह आ जाएगा बच्चों। बच्चों एरिया का जो फार्मूला होगा वो होगा रूट के अंदर क्या होता बच्चों, S, S minus A, S minus B, S minus C. तो ए टू निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एस कितना है पंद्रह, पंद्रह माइनस ए, ए है तेरह, देख लीजिए, पंद्रह माइनस बी, बी कितना है आठ, पंद्रह माइनस सी, सी कितना है नौ। तो आप इसको यहीं मान माइनस करिए, रूट में है कितना पंद्रह गुणे, इसको घटाएंगे दो आएगा, इसको घटाएंगे सात आएगा, इसको घटाएंगे छः आएगा। ठीक बच्चों, ए टू बराबर, अब इसको काम करिए, ब्रेक तो होगा नहीं किसी में ये, तो एक काम करिए, इसको ब्रेक करने के लिए आपको दो तीन गुणे दो पाँच तीन, इसको ऐसे लिख सकते हैं बच्चों, पंद्रह को पाँच गुणे तीन लिख सकते हैं, पाँच गुणे तीन गुणे दो गुणे सात। बच्चों इसको ब्रेक कर दे तो तीन गुणे दो लिख सकते हैं, तीन गुणे दो। ऐसे लिखने से एक फ़ायदा ये है, देखिए दो पेयर बन गया इनका, तो ये बाहर आ जाएगा, तो कितना बाहर आ जाएगा, तीन गुणे दो बाहर आ जाएगा और रूट में रह जाएगा पाँच सत्ते पैंतीस, मतलब पाँच गुणे सात अंदर रह जाएगा, क्योंकि इनका पेयर बना नहीं। तो तीन दूनी छः, रूट के अंदर कितना आएगा पैंतीस। तो बच्चों एक काम करिए, छः और पैंतीस का वर्गमूल जो निकालेंगे वो क्या होगा, ये निकालते हैं।
आइए बच्चों पैंतीस को वर्गमूल निकालना सिखाते हैं। पैंतीस लिखिएगा ऐसे, ठीक है। अब टेबल पढ़िए कि दो दो का पेयर बनता है, तो ऐसा खुद का ऐसा टेबल पढ़िए जिसको क्रॉस ना जाए। छः छंग छत्तीस ज़्यादा हो गया, तो पचम पच्चीस, पच्चीस आया, ये फाइव है ना, क्या बच्चों ये फाइव है हमारा। तो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव माइनस करिए जीरो वन, अब यहाँ फाइव ऐड करिए, कितना जाएगा टेन, ठीक है। अब इस कंडीशन में बेटा क्या करेंगे, यहाँ पॉइंट बढ़ाएंगे, यहाँ दो जीरो बढ़ाएंगे, इस नंबर में उसका मल्टीप्लाई करेंगे जिसको क्रॉस ना कर जाए। तो जैसे नाइन का, अगर नाइन का गुणा करना है तो नाइन ऐसे लगा देना, तो नाइन नाइन जा वन एट्टी वन, नौ नौ आई इक्यासी की एक, अस्सी लगा आठ, नौ का जीरो करेंगे जीरो तो आठ आएगा, नौ एक कम नौ, तो कितनी बार में गया नाइन बार में, कितना आया नौ सौ इक्यासी। अप्रॉक्सी पॉइंट के बाद हम एक ही संख्या नोट करेंगे, फाइव पॉइंट नाइन आया है। तो बच्चों इसका आंसर आ जाएगा फाइव पॉइंट नाइन। बच्चों जब आप इसका गुणा करेंगे तो क्या आएगा, तो बच्चों अगर इसका एक संख्या और निकालेंगे तो वन सिक्स आएगा। तो इनका जब गुणा करोगे बच्चों तो कितना आएगा, इनका ये गुणा करके देखते हैं। तो बच्चों गुणा करेंगे तो इसका आएगा आपका आंसर पैंतीस दशमलव फोर नाइन। तो अप्रॉक्सी इसको हम लिख सकते हैं पैंतीस दशमलव फाइव, क्योंकि फोर नाइन है ना, अप्रॉक्सी फाइव लिख लेंगे, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद ये मेरा गुणा कर लेना, इनका रूट निकाल लेना, ये आ गया ए टू। अब निकालेंगे टोटल एरिया, कुल क्षेत्रफल निकालना है हमें ना। किसका क्षेत्रफल बच्चों, सवाल में क्या कह रहा है, पार ए बी सी डी का क्षेत्रफल ना, चतुर्भुज, चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल अगर आपको निकालना है तो आपको जोड़ना पड़ेगा। ए जो है A one plus A two जोड़ दीजिए। ए वन कितना है बच्चों, ए वन आपका आया था ये तीस, ए टू कितना है पैंतीस दशमलव फाइव, तो आपका टोटल आ गया कितना बच्चों, सिक्सटी फाइव दशमलव फाइव मीटर स्क्वायर। नोट कर लो बच्चों, ये आपका फाइनल आंसर है। चलिए बच्चों दूसरा नंबर सवाल देखते हैं। एक हम चतुर्भुज बनाते हैं बच्चों, A B A B C D दिया है। ए बी तीन सेंटीमीटर, बी सी चार सेंटीमीटर, सी डी चार सेंटीमीटर और डी ए पाँच सेंटीमीटर, डी ए पाँच सेंटीमीटर और ए सी, ए सी दिया है पाँच सेंटीमीटर। कितना दिया बेटा, पाँच सेंटीमीटर ये दिया है। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप, तो बच्चों इस सवाल में आपको करना क्या है, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले आप ये देखिए राइट एंगल होगा कि नहीं। आइए पहले इनका सम अगर इसके इक्वल को आ गया, एक बार इनका सम देखिए, इनका सम देखिए, दोनों में से एक का सम अगर फाइव आ गया तो वो राइट एंगल होगा। तो अगर बेटा हम इसमें देखिए इसको इक्वल दिखाते हैं प्रूव करने के लिए, कर्ण का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर मतलब फाइव का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, इनको हल करते हैं ट्वेंटी फाइव, चार का सोलह, तीन का नाइन, ट्वेंटी फाइव बराबर ट्वेंटी फाइव। तो बेटा इसका मतलब ये राइट एंगल है। क्या ये बेटा समकोण है, क्या ये समकोण हो गया, नाइन्टी का ये एंगल बना रहा है। ठीक है बच्चों, तो इस कंडीशन में इसका एरिया डायरेक्ट निकल जाएगा। इसका एरिया हम ए वन मान ले रहे हैं, इसका एरिया हम ए टू मान ले रहे हैं। ठीक है, तो बच्चों आपको ये ध्यान देना है, इसके एरिया को हमने ए वन मान लिया, इसके एरिया को ए टू मान लिया। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, पहले आपको ए वन निकालना पड़ेगा। त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल अगर हमें निकालना है तो हम फार्मूला लगाएंगे ए वन बराबर एक बटे दो बेस आधार गुणे ऊंचाई, बेस इंटू हाइट। ठीक है बच्चों, बेस इंटू हाइट। तो यहाँ पर आप देखिए ए वन बराबर एक बटे दो बेस, बेस कितना है बच्चों इसका, बेस है थ्री और हाइट है फोर, तो कितना आ जाएगा जब इसका हम डिवाइड देंगे टू, टू टू जा फोर, तो थ्री इंटू टू, तो ए टू आ जाएगा मेरा सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। क्या आ जाएगा बच्चों, सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। अब हमें निकालना किसका, देखिए बहुत ध्यान से, अभी हमें निकालना है त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल। का क्षेत्रफल क्या होगा, इसमें बेटा ए मेरा मान लिया पाँच सेंटीमीटर और बी देखिए इसमें ना क्या होगा, समकोण नहीं है ये, इसमें तीनों विषम त्रिभुज है, ये विषमबाहु त्रिभुज जिसे बोलते हैं। देखिए सभी जो एज है वो अलग है, कोई भी एंगल इसमें नाइन्टी का नहीं बन रहा है। तो ए इसको मान लिया पाँच सेंटीमीटर और बी मान लिया फोर सेंटीमीटर और जो सी मान लिया, सी यहाँ लिख दे रहे हैं, सी मान लिया फाइव सेंटीमीटर, वो कितना फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, दो साइड इसमें सेम है। तो इसमें क्या करेंगे हम, पहले हम एस निकालेंगे बच्चों। एस कैसे निकालेंगे, इसे अर्ध परिमाप बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, अर्ध परिमाप। A plus B plus C by two, A का मान पाँच, बी का मान चार, सी का मान पाँच बाई टू, तो आपका एस कितना आ जाएगा बच्चों, तो कितना है ये, सी कितना है पाँच, तो इसको जोड़िए बच्चों ज़रा, आइए इधर ही जोड़ देते हैं। जब इनको हम जोड़ेंगे कितना होगा, पाँच पाँच दस चार चौदह, चौदह में दो का भाग देंगे सात, चौदह बटे दो, ये आएगा साठ सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा, साठ सेंटीमीटर। अब इसमें हम लगाएंगे क्षेत्रफल का फार्मूला। बच्चों इसका क्षेत्रफल हमने मान लिया ए टू, क्या मान लिया, ए टू बराबर रूट के अंदर S, S minus A, S minus B, S minus C, ये होगा फार्मूला बच्चों। अब एक काम करिए, आइए घटाते हैं रूट के अंदर एस। बच्चों बहुत ध्यान से देखिएगा, एस कितना है, एस आपका है सात, सात माइनस ए, डायरेक्ट घटा दे बच्चों, सात माइनस ए, ए है पाँच, सात माइनस बी सात, मतलब है सात माइनस बी, बी कितना है चार, सात माइनस सी, सी कितना है पाँच। ठीक बच्चों, तो ए टू बराबर रूट के अंदर सात माइनस सात माइनस दो करेंगे, पाँच करेंगे तो दो आएगा, सात माइनस चार करेंगे तीन आएगा, सात माइनस पाँच करेंगे दो आएगा। तो इसका रूट अगर निकालें तो नहीं, इसका तो निकल जाएगा, देखिए सात गुणे तीन तो अंदर रह जाएगा, लेकिन दो का एक बाहर आ जाएगा, केवल दो बाहर आ जाएगा। तो टू रूट के अंदर इक्कीस आएगा बच्चों। तो टू इक्कीस का वर्गमूल निकालेंगे, आइए निकालते हैं बच्चों इक्कीस का वर्गमूल। चलिए बच्चों हम ट्वेंटी वन का रूट निकालते हैं। ऐसा कोई टेबल पढ़ा पढ़िए जो इसको क्रॉस ना कर जाए। तो चार चौक सोलह, इसको घटाएंगे, अब इसको हम घटाएंगे इक्कीस से सोलह जाएगा पाँच आएगा, इसमें फोर ऐड करते हैं बेटा यही, ठीक है, आठ हो जाएगा। पॉइंट लगा के दो जीरो बढ़ाएंगे तो इसमें उस संख्या मल्टीप्लाई करेंगे जिसको क्रॉस ना कर पाए। ठीक बच्चों, इसमें यदि हम फाइव का मल्टीप्लाई करें एट में, तो एट में पहले फाइव लगा दो, फिर फाइव का मल्टीप्लाई करो, पच्चम पच्चीस का पाँच हासिल लगा दो, पाँच अट्ठे चालीस, दो बयालीस, ये आएगा चार सौ पैंतीस, चार सौ पच्चीस, चार सौ पच्चीस आएगा। कितने का मल्टीप्लाई करने, फाइव का मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे, फाइव यहाँ और फाइव इसमें ऐड करेंगे, इधर इसको घटाएंगे तो पचहत्तर आ जाएगा। कितना आएगा भाई, ये दस मन से पाँच गया पाँच, यहाँ बचा नौ, नौ सौ सात, चार सौ सात, जीरो पचहत्तर आएगा। इसको जोड़ेंगे तो जीरो, ये नाइन आ जाएगा, दो जीरो और बढ़ाएंगे, इसमें उस संख्या को मल्टीप्लाई करेंगे जिसको क्रॉस नहीं कर पाए। तो बच्चों नब्बे में अब आठ लगा के आठ का मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है, तो आठ लगाने से आ जाएगा, इसको क्रॉस नहीं करेगा आठ बार में। तो इसका आंसर क्या आ गया, फोर दशमलव एट फाइव। ठीक बच्चों, तो इसका आंसर आ गया फोर दशमलव एट, जो फोर दशमलव फाइव एट, कितना आएगा बच्चों, फाइव एट।
फाइव एट, ठीक है। ये अब इसका मल्टीप्लाई कर दो बच्चों। अब इसका अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, दो अट्ठे सोलह का छः हासिल लगा एक, और दो पंचे दस, एक ग्यारह, और दो चौको आठ एक नौ, तो ये आ जाएगा ए टू। ठीक बच्चों, ये सेंटीमीटर स्क्वायर। अब निकालेंगे कुल क्षेत्रफल। कुल क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, दोनों को जोड़ देंगे, ए बराबर A one plus A two, तो ए बराबर ए वन कितना है, ए वन, ये ए वन है बच्चों, ए वन, पहले वाले को आप ए वन मानो, इसको ए टू, तो आपका ए वन है छः, ए टू है नाइन दशमलव वन सिक्स, तो कितना हो जाएगा पंद्रह दशमलव वन सिक्स। इसको अप्रॉक्सी हम लिख सकते हैं पंद्रह दशमलव टू सेंटीमीटर स्क्वायर। नोट कर लो बच्चों, आपका आंसर है। चलिए बच्चों सवाल नंबर तीन पढ़ते हैं। आपके स्क्रीन पर क्या है, कह रहा बेटा एक राधा ने एक रंगीन कपड़े से एक हवाई जहाज़ का चित्र बनाया, जैसा कि आकृति में आपको दिखाया गया है। ये देखिए आपके स्क्रीन पर एक आकृति हमने दिखाया है, आपके स्क्रीन पर देखिए आकृति दिया गया होगा बच्चों। तो इसका कुल क्षेत्रफल, कागज़ का कुल क्षेत्रफल ज्ञात करिए। ठीक बच्चों, चलिए बच्चों सबसे पहले हम भाग एक, सबसे पहले बच्चों हम भाग वन उठाएंगे। देखिए बच्चों ये भाग वन, इसका जो कॉर्नर दिया ये भाग वन है, तो ये फाइव है बच्चों, तो ये भी फाइव होगा समझिएगा। और देखिए ये वन सेंटीमीटर है, कैसे पता, देखिए नीचे दिया हुआ है डायग्राम में, ये वन सेंटीमीटर है तो ये भी वन सेंटीमीटर होगा। ठीक बच्चों, तो इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, ये फाइव है तो ये भी फाइव होगा। तो बच्चों हम भाग एक का डायग्राम बना रहे हैं। पहले किसका डायग्राम बना रहे हैं, भाग एक का। ये भाग एक का डायग्राम बना दिया। ये पाँच क्या है सेंटीमीटर, तो ये भी पाँच सेंटीमीटर होगा, ये एक सेंटीमीटर। तो ये बच्चों आइए पहले इसका हम क्षेत्रफल निकालते हैं भाग एक का, धीरे धीरे ब्रेक करके हम निकालेंगे। तो बच्चों ए का काम पाँच सेंटीमीटर, बी का काम पाँच सेंटीमीटर, ठीक बच्चों, और सी का काम एक सेंटीमीटर। तो सबसे पहले एस निकालेंगे, A plus B plus C by two. ये बच्चों आपका एस का फार्मूला है, अर्ध परिमाप जिसे बोलते हैं। कैसे निकालेंगे, आइए इसमें मान रखते हैं पहले सबका हम। ए का मान पाँच, बी का मान पाँच, सी का मान वन बाई टू, तो कितना हो जाएगा बच्चों, पाँच पाँच दस ग्यारह, ग्यारह में दो का भाग देंगे फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आएगा। तो बच्चों अब यहाँ पर हम निकालेंगे क्या, एरिया, एरिया वन का। पहले का एरिया कैसे निकालेंगे, रूट के अंदर S, S minus A S minus B S minus C. तो ए वन आपका आएगा रूट में है एस एस कितना बच्चों, five point five five point five minus A five point five minus B, B कितना बच्चों पाँच, five point five minus C, C कितना है एक। तो बच्चों इसको आइए सॉल्व करते हैं। ए वन आपका आ जाएगा रूट में फाइव पॉइंट फाइव, इसको घटाएंगे जीरो पॉइंट फाइव बच्चों, फाइव पॉइंट फाइव से फाइव घटाएंगे जीरो पॉइंट फाइव आएगा, फाइव पॉइंट फाइव से ये घटाएंगे आप तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। अब इसको घटाएंगे तो फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा। ठीक बच्चों, अब एक काम करिए, इस सवाल को करने के लिए आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। सबसे पहले आप इसको ऐसे लिख सकते हैं बच्चों, देखिए कैसे इसको लिख सकते हैं ग्यारह गुणे जीरो पॉइंट फाइव, क्योंकि ग्यारह पच्चीस पचपन होता तो एक संख्या बाद पॉइंट हो जाएगा। अब इनको ऐसे रहने दो। अब इसको लिख सकते हैं बच्चों nine into zero point five, ऐसे नौ पना पैंतालीस, एक संख्या बाद पॉइंट हो जाएगा। तो इससे लिखने से क्या है, देखिए इनका दो दो का पेयर बन गया, तो एक भाग बाहर आ जाएगा, five point five into five point five बाहर आ जाएगा और रूट में लग जाएगा ग्यारह गुणे नौ, कितना रह जाएगा ग्यारह गुणे नौ आपका ए वन आ जाएगा। तो एक काम करिए, इसी को थोड़ा अच्छे से सॉल्व कर ले रहे हैं। पचम पच्चीस जीरो दशमलव टू फाइव हो जाएगा। अब इसका ग्यारह नवा निन्यानवे, इसका क्या आएगा नाइन्टी नाइन आ जाएगा। ठीक बच्चों, अब इसका अप्रॉक्सी अगर हम मान लें तो लगभग लगभग इसको अप्रॉक्सी हम हंड्रेड भी तो लिख सकते हैं। कितना लिख सकते हैं बच्चों, नाइन्टी नाइन को हम अप्रॉक्सी हंड्रेड दस लिख दे रहे हैं इसको, ठीक है, अप्रॉक्सी हंड्रेड लिख सकते हैं क्योंकि इसका रूट निकालोगे तो अप्रॉक्सी टेन ही आएगा, नाइन पॉइंट नाइन अप्रॉक्सी टेन ही आएगा। ठीक बच्चों, तो यहाँ पर आप ये समझिए जो नाइन्टी नाइन है अप्रॉक्सी किसके बराबर होगा, हंड्रेड के बराबर हम मान ले रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा zero point two five into ten. ठीक बच्चों, तो आपका जो ए वन आएगा कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे two point five centimetre square, तो ये आ जाएगा आपका ए वन। ठीक है, अब आइए बच्चों इसी का हम ए टू निकालते हैं। देखिए बच्चों इस वाले भाग को हम ए टू मान ले रहे हैं, बीच वाला ये देख एक आयत है तो लंबाई गुणे चौड़ाई निकालेंगे। ठीक है, आयत का क्षेत्रफल तो कैसे निकलेगा बच्चों आयत का क्षेत्रफल, आइए बताते हैं। ए टू निकालने के लिए हम क्या फार्मूला लगाएंगे, लेंथ इंटू ब्रेथ वाला फार्मूला लगाएंगे। ठीक है, तो ए जो सेकंड आपका है, लंबाई कितना है सिक्स पॉइंट फाइव है, आप ग्राफ में देख लीजिएगा, और इंटू चौड़ाई कितना वन है, तो इसका आंसर आपका आ जाएगा कितना, ए सेकंड का आंसर आएगा six point five centimetre square. ठीक बच्चों, नोट कर लो, ये ए टू का मान आ गया। अब आप अब हमको किसका निकालना है, ए थ्री का निकालना है।
तो बच्चों ए थ्री से पहले हम सोच रहे हैं कि ए फोर ए फाइव निकाल लें। ए फोर कैसे निकालेंगे बच्चों, देख लीजिए, ये एक नाइन्टी एंगल बना रहा है, तो इसमें बेटा क्या क्षेत्रफल इसका लगा देंगे एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, जो इसका एरिया होगा वही इसका होगा क्योंकि ये सेम है। ठीक है, फोर और फाइव का एरिया निकालने जा रहे हैं। आइए निकालते हैं ए फोर एंड ए फाइव का कैसे निकालेंगे। इनका एरिया निकालने के लिए दोनों का निकाल रहा है बच्चों एरिया, एक बटे दो बेस इंटू हाइट, यही तो लगेगा फार्मूला। तो एक बटे दो इनका जो बेस है देख लीजिए, यदि हम इसको चाहे बेस मान लें चाहे आप इसको बेस मान लो तो बात एक ही है। तो बेस हम सिक्स को मान ले रहे हैं या वन पॉइंट फाइव को मान ले रहे हैं, इसको हाइट मान ले रहे हैं, तो वन पॉइंट फाइव हाइट मेरा हो जाएगा सिक्स। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई दो, दो से डिवाइड देंगे थ्री आएगा, तो one point five into three हो जाएगा, दो से डिवाइड दोगे तो पाँच पंद्रह तीन पैंतालीस, तो फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। ये तो बेटा एरिया फोर एंड फाइव है, याद रखिएगा। तो ये दोनों का एरिया याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद हमें क्या निकालना है, इसके बाद अब हम निकालने चल रहे हैं एरिया सिक्स थ्री का। तो बच्चों तीसरे का एरिया देखिए निकालने चले, पहले इसका एक आकृति बनाएंगे हम। तो बच्चों ये दिया है एक, एक सेंटीमीटर और ये दिया है दो सेंटीमीटर। इसका एरिया कैसे निकलेगा आइए हम आपको बताते हैं। सबसे पहले एक आप काम करिए बच्चों, आप इसमें जो है इसको आप ऐसे मिला दो, ठीक है। ऐसे मिलाने से एक फ़ायदा होगा, ऐसे ना मिलाकर देखो बच्चों ऐसे मिला दिया। अब ये एक है तो ये भी एक होगा, समझिएगा, ये एक है तो ये भी तो एक सेंटीमीटर होगा, तो ये भी तो एक सेंटीमीटर बचा, ये कितना हो गया एक सेंटीमीटर। तो इसका एरिया निकालना ये अच्छा बताइए बच्चों, ये भी एक सेंटीमीटर दिया है, ये भी वन सेंटीमीटर है, तो ये भी वन सेंटीमीटर होगा। बच्चों ये वन सेंटीमीटर है तो आप समझिएगा ये मेरा जी वन सेंटीमीटर होगा, ये भी इतनी दूरी भी मेरा वन सेंटीमीटर होगा, तो ये मेरा आ जाएगा जीरो, एक आएगा जीरो दशमलव फाइव। अगर इतनी बात करें तो जीरो दशमलव फाइव सेंटीमीटर होगा इतना, तो ये भी जीरो दशमलव फाइव होगा। तो इनका हाइट फाइंड कर ले रहे हैं, पहले आप हाइट फाइंड कर लो कैसे, ये वन सेंटीमीटर, अब ये भी वन सेंटीमीटर, ये हाइट नहीं पता ना, आप इसे एक्स मान लो या एक्स मान ले रहे इसे, अब इसे हम एक्स मान के निकाल रहे हैं। आइए देखिए, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण बेटा ये होगा मेरा वन का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर और प्लस बेस का स्क्वायर जीरो दशमलव फाइव का स्क्वायर। तो वन का स्क्वायर वन एक्स स्क्वायर, इसका करेंगे जीरो दशमलव टू फाइव, इसको इससे माइनस करेंगे तो वन माइनस जीरो दशमलव टू फाइव बराबर एक्स स्क्वायर।
तो बच्चों जब इसको आप घटाओगे तो जीरो दशमलव सेवन फाइव आएगा। भाई वन पॉइंट जीरो जीरो रख के घटाएंगे तो ये आ जाएगा। इसका रूट निकालोगे जीरो दशमलव सेवन फाइव आएगा, इसका रूट आएगा अप्रॉक्सी जीरो दशमलव नाइन। बच्चों कितना आएगा, जीरो दशमलव नाइन सेंटीमीटर। ये जो आ गया मेरा वो आ गया क्या। अभी इस पूरे का अगर हम एरिया निकालें तो ये त्रिभुज बन गया बच्चों। अब ये क्या है, एक वर्ग बन गया, तो दोनों का एरिया हम जोड़ ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम एरिया निकालने जा रहे हैं बच्चों, देखिए कैसे। ये जो एरिया इसका निकालेंगे ए थ्री का, इसमें दो आकृति मैंने, एक तो ये स्क्वायर हो गया, ये क्या हो गया, ये वर्ग हो गया, हो गया ना एक वर्ग, और ये बन गया क्या है, त्रिभुज। तो यहाँ पर वर्ग का क्षेत्रफल लगेगा भुजा स्क्वायर, वन का स्क्वायर, और ये त्रिभुज का स्क्वायर हो जाएगा एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई। आधार क्या मान लिया, ये जीरो दशमलव फाइव जीरो दशमलव फाइव वन हो जाएगा। भाई आधार की पूरा दूरी क्या, आधार हो गई वन, ऊंचाई क्या हो गई एक्स, ऊंचाई क्या हो गई एक्स, ये एक्स मान लिया ना। अब इसको वन आएगा, अब इसका बेटा दो में भाग देंगे, एक कम एक में दो का भाग देंगे तो जीरो दशमलव फाइव आएगा। एक्स कितना है बच्चों मेरा, जो एक्स है वो है जीरो दशमलव नाइन, तो कितना आ जाएगा वन प्लस कितना आएगा जब इसको ऐड करेंगे, पाँच नवा पैंतालीस, तो पॉइंट पैंतालीस, इसको थोड़ा जब ऐड करेंगे तो वन पॉइंट फोर फाइव आएगा, ठीक बच्चों, one point four four five आएगा ए थ्री हमारा जब इसको ऐड करेंगे, ठीक है बच्चों। पाँच नौ पैंतालीस, तो दो संख्या बाद पॉइंट लग जाएगा, पहले पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। जब इसको ऐड करेंगे ये आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम निकालेंगे कुल एरिया, कुल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल। तो कुल क्षेत्रफल के लिए आपको ए बराबर ए वन बेटा पहले वाले भाग को, दूसरे भाग को, तीसरे भाग को और चौथे भाग को, फिर पांचवें भाग के एरिया को जोड़ना पड़ेगा। आइए पहले वाले भाग का एरिया कितना है बच्चों, पहले वाले भाग का एरिया है टू पॉइंट फाइव, दूसरे वाले भाग का एरिया है सिक्स पॉइंट फाइव, तीसरे वाले भाग का एरिया वन पॉइंट फोर फाइव और चौथे पांचवे का एरिया देखिए सेम है, चौथा है ये पांचवा है सेम है, four point five plus four point five. सबको अगर ऐड करें तो क्या आएगा, आइए सबको ऐड करते हैं। सबको ऐड करेंगे तो आपका आंसर आएगा उन्नीस दशमलव फोर फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। बच्चों ये आपका आंसर है, नोट कर लो। चौथे नंबर में क्या कह रहा है बच्चों, आइए पढ़ते हैं। चौथे नंबर सवाल में कह रहा है एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज का एक ही आधार और क्षेत्रफल भी एक ही है। यदि त्रिभुज की भुजाएं 26 सेंटीमीटर, 28 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर हो तो समांतर चतुर्भुज 28 सेंटीमीटर के आधार पर स्थित है, तो संगत ऊंचाई ज्ञात कीजिए। बच्चों आइए यहाँ पर एक हम डायग्राम बनाते हैं।
ये आपका समांतर चतुर्भुज है और एक ये त्रिभुज है, समझिएगा। तो जो ये, ये मान लिया संगत भुजाएं जो समांतर चतुर्भुज का, ये अट्ठाईस सेंटीमीटर में मान लिया, ये ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर मान लिया, और ये अट्ठाईस, ये तीस सेंटीमीटर हमने मान लिया। ठीक बच्चों, तो इसकी हाइट हमें फाइंड करनी है। इसकी हाइट मान लिया हमने एच, ये हमें फाइंड करनी है। सवाल में पढ़ लीजिए, सवाल में जो कह रहा है। और दोनों का एरिया इक्वल है बेटा, इनका जो एरिया वो उनका एरिया सेम है। इनका भी मान लो एरिया ए है तो इनका भी एरिया ए है, एरिया सेम है इनका, ये समझिएगा। तो आइए पहले एरिया निकालते हैं त्रिभुज का। ए का काम कौन कर रहा है, तीस सेंटीमीटर, बी को हमने मान लिया ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर और हमने सी को मान लिया ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। ठीक बच्चों, सबसे पहले हम यहाँ से क्या निकालेंगे, एस। तो एस कैसे निकालेंगे बेटा, एस बराबर A plus B plus C by two होगा। ए कितना है तीस, बी कितना है ट्वेंटी सिक्स देख लीजिए, और सी कितना है ट्वेंटी एट बटे दो। ठीक बच्चों, अब एस बराबर इनको जोड़िए, जब सबको हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा, आइए जोड़ते हैं। आठ आठ छः चौदह, चौदह जीरो चौदह का चार हासिल लगा एक, दो दो चार एक पाँच तीन आठ बटे दो, ये आ जाएगा। बच्चों इनका भाग देंगे तो दो चौको आठ, दो दूनी चार, बयालीस सेंटीमीटर आ गया आपका एस। क्या आया बच्चों, एस। अब आइए निकालते हैं हम एरिया। त्रिभुज का एरिया निकालने के लिए हमने आपको फार्मूला बताया था, रूट के अंदर S, S minus A, S minus B, S minus C. तो बच्चों यहाँ पर आपको ये देखना है एस कितना है, एस है बयालीस, बयालीस माइनस ए, ए कितना है तीस, बयालीस माइनस बी, बी कितना माना है ट्वेंटी सिक्स, बयालीस माइनस सी, सी कितना माना ट्वेंटी एट। तो बच्चों आइए इसको घटाइए तो आएगा बयालीस गुणे बयालीस से तीस घटाएंगे बारह, बयालीस से छब्बीस घटाएंगे तो कितना आएगा सोलह नहीं चौदह आएगा बच्चों, कितना आएगा चौदह। और बयालीस से अट्ठाईस घटाएंगे तो कितना आएगा मतलब सोलह आएगा। यहाँ पर एक हासिल लो, बारह में से छः गया छः और तीन में से दो गया एक, सोलह आएगा। ठीक है, इससे घटाओ एक हासिल लिया आठ, बारह में से आठ गया चार और यहाँ तीन में से दो गया एक, चौदह आएगा। ठीक बच्चों, अब यहाँ पर आपको करना क्या है बच्चों, अब इसको अगर हम सॉल्व करें इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो दो या तो सबका मल्टीप्लाई कर लो बच्चों, फिर उसका रूट निकाल लो, या तो इनको ब्रेक करो, ठीक है। तो आइए बच्चों इसको ब्रेक करके निकालते हैं। तो इसको लिख सकते हैं सात सात गुणे छः, तो सात सात छंग बयालीस। अब इसको लिख सकते हैं छः गुणे दो, लिख सकते हैं बच्चों छः गुणे दो। अब सोलह को लिख सकते हैं चार गुणे चार, और सात चौदह को लिख सकते हैं सात गुणे दो। तो देखिए बेटा ये दो सात हैं, एक सात बाहर निकाल लो, तो एक सात बाहर आ गया। दो छः है, एक छः बाहर निकाल लो, दो चार है, एक चार बाहर निकाल लो, जो दो है एक दो बाहर निकाल लो। अब अंदर क्या आया बेटा, अब इसका इस आंसर कितना आ गया, इसका अगर आंसर सबका गुणा करो, सात छंग बयालीस, चार दूनी आठ, तो ये आ गया आठ दूनी सोलह का छः, हासिल लगा एक, और आठ चौक बत्तीस एक तैंतीस। ये कितना आ गया बच्चों, ये आ गया आपका तीन सौ छत्तीस एरिया आ गया। लेकिन बच्चों अगर हम ये जो एरिया है वो समांतर चतुर्भुज के एरिया के बराबर है, समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है, का जो क्षेत्रफल है वो क्या है, चौड़ाई गुणे ऊंचाई, ठीक बच्चा। अब बताइए इसका क्षेत्रफल जो है, क्षेत्रफल सेम है ना, तो क्षेत्रफल कितना दिया बेटा, इसका जो क्षेत्रफल है वो मान लिया कितना है थ्री थ्री सिक्स बराबर चौड़ाई, चौड़ाई बच्चों भी हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, चौड़ाई जो इसकी दिया है वो ट्वेंटी एट हो जाएगी, ठीक है। ऊंचाई एच हो जाएगा बच्चों, इसको आप नीचे लगा दोगे थ्री थ्री सिक्स, बच्चों ध्यान दीजिएगा three three six divide by twenty eight बराबर एच। तो एच बराबर बच्चों या तो इसको दो से काट लो, दो से काट को बड़े छोटा कर लेते हैं, दो एक कम दो, दो छंग बारह, दो अट्ठे सोलह, दो से काटोगे चौदह आएगा, ठीक बच्चों। फिर सात से काटो, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, एक इधर दो इधर जाएगा, सात चौक अट्ठाईस। अब बच्चों इसको सात से काटोगे सात दूनी चौदह, तो इसकी हाइट जो आ जाएगी कितनी, ये बारह आएगा, ये दो एक कम दो दूनी चार, बारह सेंटीमीटर। बच्चों ये आपका आंसर है, नोट कर लो।
दोस्तों यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करिए। और भी अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, तो हम उस पर बहुत ही जल्द से जल्द वीडियो को बनाएंगे। चलिए धन्यवाद।